कि नमस्कार साथियो आज हम कन्वेयर वेल्ड की सेप्टी के बारें बताने वाले हैं कि वहां क्या-क्या सेप्टी क्यूबेंड रहते हैं और हमको वहां पर काम करते सेमें क्या-क्या साथ होनी है रखना चाहिए तो सबसे पहले जो मटेरियल हैंडलिंग होता है वो दो टाइप से होता है एक तो होता है मेनुल जो मैन पावर मैन बॉमिन हैंड से ट्रॉली से करते हैं बस्रा होता है mechanicalी जिसमें conveyor hydro recruiting होती तो यहां पर हम conveyor के बारें बात करने वाले तो आधिश्कान morals सब जानते हैं कि एक मट्रेल को एक जगाह से दूसरी जगाह शिप्ट जने के लिए एक medium है conveyor कंवेर वेल्ड में जो क्योंक होते हैं दो टाइप्स होते हैं एक तो सेप्टी गार्ड के बारे में हम बताएंगे यहां पे यह है कपलिंग गार्ड जो मोटर और गेरबास के बीच में कप्लिंग होती है वो प्रॉपर गार्ड होना चाहिए ताकि किसी का हाथ या कोई दूसरी चीज उसमें फसेना और कोई दुरगटना ना हो पाए दूसरा होता है हेड़ पुली गार्ड ये भी जो जो हेड़ पुली होती है उसको प्रॉटेक्ट करता है वो किसी चीज को वहाँ जाने से रोगता है और दुरगटना से बचाता है ये है टेल पुली गार्ड इसी प्रिकार बैल्ड का जो टेल पुली होता है वहाँ भी गार्ड होना चाहिए ताकि वहाँ कोई दुर्गटना ना हो सके और इसका जो टेक अप पुली होती है इसके नीचे भी एक ऐसा बैरिगेड बना होता है वह है रेटर्निंग रोलर गाड रेटर्निंग रोलर गाड की नीचे भी एक गाड लगा रोलर के नीचे भी ये गार्ड लगा होता है जो इस टाइप से होता है जो इसको अधी बाई दवे ये गिरता है तो इसमें हैंग हो जाएगा Next है Side Guard दोनों कनमेर के बाकवे के दोनों तरफ इस Side Guards लगे होना चाहिए जो चलते समय हमको दुरघटना से या नीचे गिरने से बचाते हैं Next है Safety Electrical Equipment जो की लगे होते हैं यहाँ पर देख रहे हैं ये Pull Guard है Pull Guard पूरे कनमेर के थुरू लाइन में दोनों साइड रहता है और कभी कोई प्रॉलम होने से आप इसको खीजने से Convairable बंद हो जाता है जब तक आप इसको Reset नहीं करेंगे इस टाइप से ये Convair चालू नहीं होगा और Reset करने के बाद अगेन आप इसको Command देगे तो ये चालू हो जाएगा Next है Beltsway तो Belts को अपने Fixed Way से इदर उदर जाने पर Belts को रोग देता है जिससे Belts 26 होने से बज़ता है और ये है ZSS येदी Belts की जो Head Pully है और Motor है वो चल रही है आपको Indication मिल रहा है लेकिन Convair नहीं घूम रहा है तो उस Condition में ZSS जो है इसकी Tail Pully में लगा होता है और तुरत Motor को बंद कर देता है और आपको Information अपने Control में मिल जाती है कि Convair की Motor तो चल रही है लेकिन Belts नहीं घूम रहा है इसके काण Motor Interlock रहती है और वो बंद हो जाती है तो ये Electically Safety है इसमें जनरली यहां पर एक Sensor लगा हुआ है और ये जो Blade है ये Continue घूमते रहते हैं यदि इसकी Speed भी यदि Slow हो जाएगी तो अभी ये जो Sensor है वो Sensor करके Convair को बंद कर देगा ये इसके बीच में कोई दूसरा चीज़ आ जाएगा Abstraction आ जाएगा तो अभी ये Convair को बंद कर देगा अब है Convair Operational Safety Convair के पास काम करते समय क्या क्या सेप्टी रखना चाहिए ये उसके बारें बताएंगे Belt वागवे पर चलते समय फोन पर बात नहीं करना चाहिए आपका Concentration Belt पर ही होना चाहिए और इसी प्रकार ये कोई लूज कपडा तोलिया गमचा आदी डाल कर भी Convair के पास काम नहीं करना चाहिए Uniform के बटन परापल लगे होना चाहिए कपड़े धीले नहीं होना चाहिए क्योंकि ये कभी भी Rotating Part में फस सकते हैं और दुरगटना हो सकती है इसी प्रकार इसका जो Returning Ruler है Belt का इसके नीचे भी हमको नहीं खड़े होना चाहिए सीद में क्योंकि ये कभी भी अधी Fall होगा तो उससे भी दुरगटना हो सकती है और Belt के Pulli Area में कार करते समय हमारा पूरा Concentration काम पर ही होना चाहिए Fon आधी पर हमारा ध्यान नहीं होना चाहिए क्योंकि अधी ध्यान कहीं और होगा तो उससे भी दुरगटना हो सकती है और बेल्चे से डाइट मट्रियल को कभी भी कन्वेयर पर नहीं डालना चाहिए यूँकि बैल्ट उसमें फसकता है और वहां पी दुरगटना होने के चांज़स रहते हैं बैल्ट बागवे पर भी हमको अनियंत्रत गती से नहीं चलना है उसे भी आप गिर सकते हैं दुरगटना हो सकते हैं हमेशा स्लो गती से चले और इदी कोई स्क्रैप या अफ्ट्रेक्शन है तो उसको सेम टाइम उठाके अलग कर देना चाहिए यह भी दुरगटना के कारण ह हो सकते हैं इसलिए हमको स्वक्षा अपनाना है और यह वागवे का कोई हिस्सा तूटा हुआ है तो उसको वी ध्यान देना चलते समय और उसको तुरत इंचार्ज को बताकर तो रेक्टिफाई करना है मेंटें उसका मेंटेंस कराना है और प्रतेक बेल्ट की एमर्जेंसी बटन या आपात कलीन बटन के वार में हमको जानकाई होना चाहिए यदि हम वहां काम कर रहे हैं तो प्रॉपर दभी होना चाहिए यह काम करने से पहले वहां पर इंश्योर करना है और रूलर के जो ऐसे पिन पॉइंट होते हैं जहां पर गल्दी से भी कोई चीज का भी हाथ या कोई चीज नहीं डालना चाहिए क्योंकि इससे बहुत दुखटना हो सकती है और बहुत इंजरीज हो सकती है यह रूलर है आपके और वैल्ड के जो सेप्टी क्यूपमेंट है यह कोई चेती ग्रेस्ट है कैसे आप देख रहा है आप पुलगाड का वायर टूटा हुआ है जो यहां तक होना चाहिए था यहां नहीं है तो इसकी सूचना तुरत इंचार्ज को देना है और इसको तुरत सही करवाना है क्योंकि यही सुरक्चा उपकरन हमको सुरक्चा देते हैं इसलिए यह हमेशा ओके होना चाहिए और जो वेल्ट का साइड में जो वाकवे है यहां कभी भी मट्रेल नहीं होना चाहिए है उसको तुरत साप करो क्योंकि यह इसमें फसकर आप गिर सकते हैं और वाकवे में कोई अबरोद भी नहीं होना चाहिए जैसे यहां देख रहे हैं यह बॉक्स लगा हुआ है आप चलते समय है इसमें भी आपका फैर फसकता है तो इसको अपने इंचार्च से बात करके इसको हटवाना चाहिए और खोई अबरोद नहीं होना चाहिए और वाकवे में दूसरा बात है यह स्टेप नहीं होना चाहिए जैसे आप देख रहे हैं यह हाइट है फिर स्टेप बनाए फिर डाउन में यह भी आपको चलते समय है आपको कि वेलेंस को बिगाड़ सकता है और आप इसमें फसके भी गिर सकते हैं इसलिए इस स्टेप ऐस है कोई स्टेप है तो इसको अटवा देना चाहिए वहां से और एक स्लोप बनाके यह इसको उपर करके इसको लेवल में लेकर आना चाहिए और बैल्ट के आस पास कभी भी ऐसा माट्रियल जो आपको सिलिप कर सकता है यह दी पढ़ा है तो इसको तुरंस साफ करना है क्योंकि यह आप देख रहे हैं राउंड सेप में हैं और आपका पैर इसमें सिलिप हो सकता है और आप बैल्ट के पास गिर सकते हैं आप हाथ करवाना है इसको और बैल्ट के पास जब भी कोई काम करना है या रेनी कर्णिशन में तो हमको एक अगनी समन फायर जो सिलिंडर होता है यह पास में रखना चाहिए हमेशा जो हमको फायर से प्रोटेक्शन देगा और कनीवेर के आज पास कभी भी जोलेंशील पदार्थ नहीं रखना चाहिए क्योंकि आग को यह जोलेंशील पदार्थ बढ़ा सकते हैं हेट्पूली के पास कभी भी इस पीज़ गर्ती से या अरिंट गर्ती से नहीं चलना चाहिए ताकि आप अन्बैलेंस हो जाए आपका हाथ भी उसके अंदर जा सकता है उसी के लिए हम गाड़ प्रोवाइट करते हैं गाड़ जो होते हैं हैड़ पुली टेलफुली गाड़ जो होते हैं हमको यह इसी पूरी टिप्स हैं है अगाड़ पर कार करने से पूर वर्पर्मिंट लेना चाहिए हैं है ताकि एलेक्टिकल और मेकनिकल दोनों डेपार्ट से और पर्मिंट लेने से सबको जानकरी रहती है और उसका पावर आफ रहता है सबको मालूम रहता है कि उस पर वर्क चल रहा है वर्क समप्त होने के बाद बेल्ट चालू करने से पूर हमको सायरन पजाना चाहिए ताकि आदमी जो हैं वहां काम करा हैं अलट हो जाएं और जानकरी मिल जाएगी कि बेल्ट कन्वेयर चालू होने वाला है बेल्ट को क्रॉस करने के लिए उसके उपर से कभी भी ना जाएं ये बहुत ही खतरनाक है जैसे मैंने बताया अभी बेल्ट पर या उसके आसपर कार करने से पूर उसके सुरक्चा उपकरणों की ठीक से जाच खरएं कि वह सही सभी इस हरी कंडिशन में हैं की नहीं मैंने भी जो गार्ड बताएं और अल क्रिकले क्रीपमेंट बताएं उनको चेक करना है हो सही कंडिशन में हैं के एई बहल पर कार करने से पूरे सुछीफित करें कि उसका पाउआउफ है तो यह confirm करने के बाद ही हमको conveyor के उपर काम करना है ओके धन्यवाद स्वास्त रहें सुरक्षित रहें